नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त हिमांशु चौधरी। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आपने अपने घर पर या अपने ऑफिस में एयरटेल फाइबर लगवाया हुआ है, यानी कि एयरटेल एक्सट्रीम का जो फाइबर है वो आपने लगवाया हुआ है और आपको यह पता करना है कि हमारे जो फाइबर पर कितने वाईफाई कनेक्शन चल रहे हैं, मतलब कितने मोबाइल या लैपटॉप या कितने डिवाइस हमारे वाईफाई से कनेक्ट हैं, वह आप देखना चाहते हैं तो कैसे देखेंगे। या मान लीजिए आपने अपने घर पर यह एयरटेल फाइबर लगवाया हुआ है और आप चाहते हैं कि जैसे मान लीजिए कोई आपके घर पे गेस्ट आया तो वो गेस्ट आपका कितना डाटा यूज़ करे या कितनी देर तक यूज़ करे, या आप किसी को ब्लॉक करना चाहते हैं या अनब्लॉक करना चाहते हैं, तो यह सब कुछ आप कैसे करोगे, मतलब अपने वाईफाई को आप किस तरीके से कंट्रोल करोगे, तो वह जानकारी आज की वीडियो में आपको मैं देने वाला हूं। तो दोस्तों उसके लिए आपको ज़रूरत पड़ेगी एयरटेल थैंक्स एप्लीकेशन की। जी हाँ, जिस नंबर से आपने अपना एयरटेल ब्रॉडबैंड कनेक्शन ले रखा है आपको उसी नंबर से एयरटेल थैंक्स एप्लीकेशन में लॉगिन कर लेना है। तो आइए मैं दिखाता हूं आपको स्टेप बाय स्टेप कैसे करते हैं। आपको चलना है मेरे साथ एयरटेल थैंक्स एप्लीकेशन पर। तो मैं यहाँ साइड में जो है अपनी स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन कर लेता हूँ। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हो मैंने ओपन की है एयरटेल थैंक्स एप्लीकेशन और यह जो है मेरे ऑफिस का कनेक्शन है। और इसमें मैं आपको दिखाऊंगा कि आप किसी खास व्यक्ति को, मान लीजिए किसी को भी आप अगर ब्लॉक करना चाहते हैं या अनब्लॉक करना चाहते हैं या कुछ देर के लिए आप उसको रोकना चाहते हैं इंटरनेट एक्सेस के लिए, तो कैसे रोकेंगे। तो एयरटेल थैंक्स एप्लीकेशन हमारी ओपन हो चुकी है। इसका जो इंटरफेस है दोस्तों वो कुछ इस तरीके का आपके सामने आएगा, ठीक है। इंट्रोड्यूसिंग एयरटेल एक्स सेफ करके ऐसे कुछ आता है। यहाँ पर prepaid, postpaid, broadband, DTH, Airtel break, ये सब कुछ आपके सामने लिखा हुआ आएगा। तो आपको कहाँ पर जाना है, आपको जाना है सबसे पहले तो आपको अपने नंबर से जो है इसमें लॉगिन कर लेना है, ठीक। लॉगिन करने के बाद अब आपको जाना है इसमें ब्रॉडबैंड पर, ठीक। जब ब्रॉडबैंड का ऑप्शन आएगा तो यहाँ पर दोस्तों आपको जाना है। ब्रॉडबैंड में जाने के बाद आपके सामने आपका जो एयरटेल एक्सट्रीम फाइबर है उसकी सारी डिटेल आ जाएगी। जैसे इसमें मेरे सामने डिटेल आ चुकी है कि भाई मेरा जो प्लान है वो कितने एमबीपीएस का है। जैसे मेरा है 300 एमबीपीएस का मेरा प्लान है, कितने दिनों का ये अभी आपका बचा हुआ है, ठीक है, वो भी यहाँ पर आपको शो कर जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर जब शो करेगा तो जहाँ पर आपका ये प्लान दिखाएगा कि भाई आपका कितने एमबीपीएस का प्लान है या कितने दिन शेष बचे हैं, वहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप उस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपके सामने इसकी पूरी डिटेल आ जाएगी। जैसे लिखा है अनलिमिटेड डाटा एट तीन सौ MBPS plus unlimited calls over landline, ठीक है। आपका यहाँ पर दिखा देगा कितनी, मतलब वैलिडिटी कितनी है, जैसे वैलिडिटी टिल तीस दिसंबर 2022, ठीक है। नीचे मोर स्पीड, ब्राउज प्लान, ये सब आ जाएगा। नीचे इसमें एक ऑप्शन मिलेगा आपको get control with my wifi, solve for network problems, manage connected device, updated update passwords and more, ठीक है। नीचे आपको इसमें और भी बहुत कुछ मिल जाएगा, प्लान वगैरह सब कुछ, लेकिन आपको जाना है get control with my wifi, ठीक है। इस पर दोस्तों जैसे ही आप क्लिक करोगे तभी आपसे पूछेगा कि भाई आप अपनी लोकेशन जो है वो ऑन कर लीजिए।
तो आप कोई घबराने वाली इसमें बात नहीं है, आपको अपनी लोकेशन जो है ऑन कर लेनी है, ठीक है। मैंने अपनी लोकेशन ऑन कर ली है। लोकेशन ऑन करते ही आपके सामने यहाँ पर ये आ जाएगा एयरटेल किस नाम, आपके जो wifi का नाम है वो आ जाएगा। यहाँ पर लिखा है इज़ ऑनलाइन, यानी कि आपका जो wifi वो चल रहा है। दिखा भी रहा है कितनी इसमें डिवाइस कनेक्टेड है, तो लिखा है 18 डिवाइस कनेक्टेड, ठीक है। तो 18 डिवाइसेस इस समय कनेक्टेड हैं। अब आपको क्या करना है, अब आप कैसे देखेंगे कि हमें कितनी wifi हमारे इसमें कनेक्शन पर लगी हुई है और कितनी हमको बंद करनी है, ठीक है। तो जैसे ही आप डिवाइसेस पर जाओगे तो यहाँ उन सारी डिवाइस का दोस्तों नाम आ जाएगा, आईपी एड्रेस आ जाएगा, पूरी डिटेल उन डिवाइस की यहाँ पर आ जाएगी, ठीक। अब मान लीजिए आपको इनमें से किसी डिवाइस को ब्लॉक करना है तो कैसे करेंगे। यहाँ पर आपके सामने यह भी दिखाएगा कि यह डिवाइस किस तरीके की है, मोबाइल है, आईफोन है या एंड्रॉयड मोबाइल है, सब कुछ यहाँ पर इसमें आपके सामने लिखा आ जाएगा, या कोई मतलब नोटपैड है, सब इसमें आपको यहाँ पर दिखा देगा। तो अब मान लीजिए ये एक मोबाइल है रियलमी 8 करके, मैं इस पर क्लिक करता हूँ, ठीक। तो इसमें जैसे मैं क्लिक करूँगा तो यहाँ पर यह बताएगा कि ये कितने मतलब कितना सिग्नल यह पकड़ रहा है, कि मतलब अच्छे सिग्नल में है या पुअर सिग्नल में है। तो यहाँ लिखा है फेयर सिग्नल स्ट्रेंथ, यानी कि यह जो डिवाइस है ये हमारे wifi के बहुत बढ़िया कनेक्शन से जुड़ी हुई है, ठीक है। फेयर लिखा आ रहा है, प्रोफाइल इसका आ जाएगा, इसका आईपी एड्रेस आ जाएगा। नीचे इसमें लिखा है pause wifi access, pause internet access on select devices connected to your wifi, ठीक है। तो अगर मान लीजिए हमको इस डिवाइस को रोकना है कि भाई यह हमारा इंटरनेट यूज़ ना कर पाए, तो क्या करेंगे, यहाँ पर लिखा है पॉज, यहाँ पर आपको पॉज कर देना है। तो जैसे ही दोस्तों आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ पर ये पूछेगा सेट टाइम, कि आप कितनी देर तक के लिए इसको रोकना चाहते हैं, 30 मिनट, 1 घंटा, 2 घंटे, या नीचे लिखा है अनटिल I resume, यानी कि जब तक मैं इसको रिज्यूम नहीं करूँगा तब तक यह बंद रहेगा। नीचे है कस्टम, आप इसमें और कस्टम टाइम भी जोड़ सकते हैं। तो इसमें ये सारे ऑप्शन आपको मिल जाएंगे। अब आपको सेलेक्ट करके इसको पॉज कर देना है। जैसे मान लीजिए लिखा है अनटिल I resume, यानी कि जब तक मैं इसको दोबारा से रिज्यूम नहीं करूंगा तब तक यह बंद रहेगा। तो इस पर करने के बाद और जैसे ही मैं करता हूं पॉज wifi, तो यह जो डिवाइस है इस डिवाइस पर अब नेट हमारा बंद हो चुका है। wifi तो कनेक्ट करेगा लेकिन नेट नहीं चलेगा, ठीक है। यहाँ लिखा भी आ चुका है wifi pause started on selected device, ठीक है, जब तक आप इसको दोबारा से रिज्यूम नहीं करोगे तब तक। और यहाँ पर आपका टाइम आ चुका है कितने बजे आपने इसको बंद कर दिया है। नीचे लिखा है ऐड न्यू, यानी अगर आप किसी और कनेक्शन को भी बंद करना चाहते हैं, रोकना चाहते हैं उस पर इंटरनेट एक्सेस, तो यहाँ से आप कर सकते हैं, ठीक है। जब आप बैक आएंगे तो होम पेज पर फिर आपको दिखा देगा कि पॉज डिवाइस कौन कौन सी है, उस पर जाकर आप दोबारा से इसको जो है फिर से रिज्यूम कर सकते हैं। तो दोस्तों अब आप देख सकते हैं यहाँ पर 18 डिवाइसेस थी, अब 17 डिवाइसेस कनेक्ट हैं, ठीक है। अब आपका जो wifi का जो नाम लिखा आ रहा है वहां पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसमें और भी आपको ऑप्शन मिल जाएंगे, जैसे manage wifi ID and password, optimize wifi, test coverage, reboot wifi, diagnose wifi, router details, सब कुछ आपको यहाँ से मिल जाएगा। तो बस दोस्तों आपको क्या करना है कि अपने स्मार्टफोन में आपको एयरटेल थैंक्स एप्लीकेशन इंस्टॉल करनी है और जिस नंबर से आपका एक्सट्रीम फाइबर लॉगिन है यानी कि लिया हुआ है उस नंबर से आपको उसमें लॉगिन कर लेना है एयरटेल थैंक्स में, और फिर आपको वाईफाई सेटिंग में आकर यह सारी चीज़ें आपको यहाँ पर मिल जाएंगी। आप जितने डिवाइस चाहे उतनी ब्लॉक कर सकते हैं, इनेबल कर सकते हैं, अपने वाईफाई का पासवर्ड चेंज कर सकते हैं, सब कुछ आप यहाँ से कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको इसमें कुछ और भी कोई कन्फ्यूजन है, कुछ आपको बात समझ में नहीं आई है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं कोशिश करूँगा आपके हर सवाल का जवाब देने की। मैं हूँ आपका दोस्त हिमांशु चौधरी, फिर मिलता हूँ किसी और बेहतरीन अपडेट के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।